Welcome back to my YouTube channel paper hacker. आज की बात करने वाले हैं बेटा, जो भी छात्र महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ यूनिवर्सिटी बनारस से है तो उनके लिए हम BSc (3rd) Year वालों के लिए जो back paper होने वाला है, इंप्रूवमेंट भी बोलते हैं, back paper भी बोलते हैं इसको। तो ये Zoology का जो आप देख रहे हैं ना, Zoology का तीनों पेपर एक साथ होते हैं बेटा। उसके जो होने वाले हैं Zoology के तीनों पास, एक फर्स्ट पेपर, सेकंड पेपर और थर्ड पेपर, तीनों से एक साथ क्वेश्चन पूछेगा वो। तो उसके लिए मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन देख लो जो आपको 24 तारीख को लगभग में होने वाला पेपर है, ठीक है। यदि लॉकडाउन नहीं लगा, समझ रहे हो, तो आपका 24 तारीख को पेपर होगा फिलहाल, समझ रहे हो ना। 23 तारीख को वैसे यूनिवर्सिटी सारी बंद है, लेकिन होगा 24 तारीख को यदि हुआ, लेकिन फिर भी आपको तैयारी पूरी रखनी है बेटा, पेपर आपका जरूर होगा back paper, ठीक है। तो आप सभी लोग ध्यान से देखें। देखो मैं जो बता रहा हूँ इन क्वेश्चनों को बला पर कुछ और मत पढ़ना, आपके पास इतना टाइम नहीं है। जो मैं बता रहा हूँ उतने क्वेश्चनों को याद कर लो, एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा, सारे क्वेश्चन आपके पेपर में देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन याद कर लेना, फिलपाप रोग क्या होता है और इसके कौन, ये कौन से परजीवी के द्वारा होता है, और उस परजीवी का आपको लाइफ साइकिल मतलब कि जीवन चक्र को देख लेना है, चूहे के प्रकार को मत देखना, ठीक है। जियोर्डिया की संरचना इज मोस्ट इंपोर्टेंट है, आप इसको पढ़ेंगे और इसके लाइफ साइकिल के बारे में याद कर लेना, जियोर्डिया की संरचना और इसके जीवन और रोग के बारे में, ठीक है। और नीचे जाना, ट्रिपैनोसोमा के बारे में पढ़ लेना, की संरचना, इसकी लाइफ साइकिल के बारे में, ट्रिपैनोसोमा की संरचना और उसकी लाइफ साइकिल के बारे में, ठीक है। उसके बाद में red data book is most important, इस पर मोस्ट पे लगा देना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है बेटा ये, ठीक है। बाकी इस सबको छोड़ देना। और कीटनाशक क्या होते हैं, कीटनाशक के बारे में देख लेना, मोस्ट इंपोर्टेंट है कीटनाशक, ठीक है। दीमक पर टिप्पणी, दीमक को नियंत्रण किस प्रकार से करते हैं उस तरीके का आपको बताना है, मतलब नियंत्रण करने का तरीका क्या होगा। दीमक है, यदि आपके खेत में दीमक है तो आप किस प्रकार से, या क्यों दीमक है, घर में दीमक है तो उसका नियंत्रण किस प्रकार से करेंगे, कंट्रोल कैसे करेंगे, उसके बारे में आपको याद कर लेना है, ठीक है। उसके बाद में आता है परजीविता और परजीविता से होने वाले रोग कौन कौन से हैं, इसको याद कर लेना, मोस्ट इंपोर्टेंट है। और मत्स्य पालन के बारे में और कुकर मतलब कि मुर्गी पालन के बारे में याद कर लेना, मुर्गी को कैसे पाला जाता है, उसे क्या क्या दिया जाता है, मतलब कैसे कैसे, उसके बारे में पूरा प्रोसेस आपको याद कर लेना है, ठीक है। उसके बाद में इसको सबको छोड़ देना है और यहाँ देखना है रेशम उद्योग के बारे में याद कर लेना है, ठीक है। रेशम उद्योग मोस्ट इंपोर्टेंट है, बाकी इसको छोड़ देना है। मधु, इसको भी छोड़ो भी, मैं नीचे बता दूंगा इसका क्वेश्चन का आंसर। परजीविता के बारे में मैंने ऊपर बता दिया तो यहाँ छोड़ दीजिए। क्षतिग्रस्त जातियाँ भी छोड़ दीजिए। लाख कीट का पोषण तो इसको छोड़ दीजिए, लेकिन रेशम उद्योग के बारे में पढ़ लेना, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है। बाकी फर्स्ट पेपर में यहाँ कुछ नहीं पढ़ना बेटा। मछलियों के आर्थिक महत्व को भी मत पढ़ना, ठीक है। मछलियों के आर्थिक महत्व को पढ़ लेना बेटा, मछलियों के आर्थिक महत्व को पढ़ लेना, ठीक है। मछलियों का महत्व क्या है हमारी लाइफ में, ठीक है, ठीक है, वो मैं यहाँ आपको बता देना है। और रुमाइंडल कंट्रोल इसको भी छोड़ देना, इसको लाइब्रेरी पर इसको भी छोड़ देना। देखो कीट प्रतिअक्षण आकर्षण, देखो कीट आकर्षक और प्रति आकर्षक क्या होते हैं, इन दोनों के बारे में पढ़ लेना, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है। और मछलियों में होने वाले रोगों के बारे में, मछली में कौन कौन से रोग हो जाते हैं ये देखेंगे। और मैंने देखो कीटनाशक आपको ऊपर बताया था, कीटनाशक के बारे में याद कर लेना, उनके प्रकार कितने होते हैं वो देख लेना, ठीक है।
और ये आपको देखना है, देखो देखो हनी मतलब कि शहद के आर्थिक महत्व क्या होते हैं, शहद के आर्थिक महत्व को देख लेना। और उसके बाद में देखना वन जीव जो होता है ना, वन जीव संरक्षण, वन जीव संरक्षण उनके महत्व, उनके उपयोग के बारे में याद कर लेना, ठीक है, मोस्ट इंपोर्टेंट है ये। नेशनल पार्क याद कर लेना, नेशनल पार्क राष्ट्रीय उद्यान जिसे बोलते हैं। और बाकी भारत में जो मोती उद्योग के बारे में, भारत में मोती उद्योग और मोती का निर्माण कैसे होता है भारत के अंदर, उसका गुण क्या है, बस ये पढ़ना है। और बाकी यहाँ कुछ मत पढ़ना, ये भी मत देखना, ये भी, ये भी मत देखना, लेकिन ये वाला देख लेना, प्रोजेक्ट टाइगर जिसे कहते हैं, प्रोजेक्ट एक टाइगर, प्रोजेक्ट बाँध क्या होता है, प्रोजेक्ट, ठीक है, टाइगर बोलते हैं, बाघ हो गया, बाघ घा है, ठीक है, बाघ है यहाँ के बेटा बाघ है। प्रोजेक्ट बाघ क्या होता है, ठीक है, जिसे हम प्रोजेक्ट टाइगर कहते हैं, इसके बारे में आपको याद कर लेना है। और क्रोकोडाइल जनन प्रोजेक्ट के बारे में याद कर लेना, ये क्वेश्चन आपको देखना है। और वनजीव संरक्षण, जीवों संरक्षण के बारे में ऊपर बता चुका हूँ, यहाँ नहीं देख रहा है कुछ, रोहू मछली वन। और देखो वाइल्ड लाइफ की सुरक्षा, इसके बारे में देख लेना, बस ये था इंपॉर्टेंट फर्स्ट पेपर में। उसके बाद में हमें सेकंड पेपर में हमें क्या क्या पढ़ना है, टिक लगा लो अपने बुक नोट्स गेस्ट पेपर जो भी इससे पढ़ाई कर रहे हैं आप। इसमें आपको पढ़ना है बेटा, देखो <clears throat> देखो रिकम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी, इसको छोड़ो, यहाँ से पढ़ो। रिकम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी क्या होता है, उसका विकास कैसे हुआ है, आप यही देखेंगे। रिकम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी है, उसका विकास कैसे हुआ है, उसका योगदान क्या है, वो देखेंगे, ठीक है। और जीन क्लोनिंग क्या होता है, इसको आप याद करेंगे। जी, जेनेटिक इंजीनियरिंग क्या है, इसके ऊपर निबंध याद करेंगे, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है। वैक्सीन के बारे में याद करेंगे और वैक्सीन के टाइप क्या होते हैं वो देखेंगे, ठीक है। और इसके बारे में कुछ नहीं पढ़ना, ये नहीं पढ़ना आपको। उसके बाद में रहा है रोग प्रतिरोधक क्षमता कितने प्रकार की होती है, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है। रोग प्रतिरोधक क्षमता जो होती है वो कितने प्रकार की होती है, ठीक है। और इसमें आपको देखो आपसे दो प्रकार ये पूछता है, बी लिम्फोसाइट्स और टी लिम्फोसाइट पर टिप्पणी लिखिए, इसको मोस्ट इंपोर्टेंट में लगाना, बी लिम्फोसाइट और टी लिम्फोसाइट। यदि आपके गैस पेपर नोट्स में ये दे रखा है तो आप इसको पढ़ लेना अच्छी तरीके से, मोस्ट इंपोर्टेंट है। प्रभावित करने वाले कारक कौन कौन से हैं, इसको छोड़ो, ठीक है। इलेक्ट्रोफोरेसिस सिद्धांत, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, ये आप याद करेंगे, ठीक है। क्रोमेटोग्राफी का सिद्धांत, इसको आप पढ़ेंगे। सहसंबंध मोस्ट इंपोर्टेंट है। मानक विचलन इज मोस्ट इंपोर्टेंट है, बाकी इनको सबको छोड़ देना। और मानक विचलन, मध्य विचलन, ये वाले में, ठीक है। मानव genome project is most important, most most very important है। मानव जीनोम प्रोजेक्ट के बारे में बहुत ज़्यादा पूछता है। प्लाज्मिड वेक्टर के रूप में प्लाज्मिड छोड़ देना। डीएनए फिंगरप्रिंट को याद कर लेना, मोस्ट इंपोर्टेंट है, ठीक है। जीन बैंक क्या होता है, इसको आप याद करेंगे। और पॉलीमरेज श्रृंखला अभिक्रिया, इसको आप याद करेंगे, जिसे हम पीसीआर कहते हैं, चैन श्रृंखला रिएक्शन बोलते हैं इसको, अच्छे तरीके से देख लेना।
और ये कुछ याद नहीं करेंगे। मध्य देखो मैन मीडियम और मोड बहुलक जिसे बोलते हैं, इसकी परिभाषा याद कर लेना, मोस्ट इंपोर्टेंट है, पूछता है आपसे, ठीक है। एंटीजन एंटीबॉडी क्रिया के बारे में देख लेना, एंटीजन और एंटीबॉडी क्या होती है, इसको एंटीजन एंटीबॉडी रिएक्शन जो कहते हैं क्रिया, ठीक है, रिएक्शन के बारे में ये आप याद करेंगे। बाकी साइकोलॉजी के बारे में इसको छोड़ो, सब कुछ आपको नहीं पढ़ना है, इसको भी नहीं पढ़ना है। और देखो हिस्टोग्राम क्या होता है, हिस्टोग्राम पर टिप्पणी मोस्ट इंपोर्टेंट है, और ये हमें मत पढ़ना। एस देखो एस क्या एस एस डी एस फेज क्या होता है, इस पर आप टिप्पणी लिख लेना, मोस्ट इंपोर्टेंट है, ठीक है। सब्ट्रैक्शन इसको भी छोड़ देना, इसको भी छोड़ देना, इसको भी छोड़ देना, मत पढ़ना। लास्ट में पीएच मीटर क्या होता है, पीएच पैमाना होता है, उसके बारे में पढ़ लेना है। और आंकड़ों का, आंकड़ों का संग्रह संक्षेपण क्या होता है, इसके बारे में पढ़ लेना है, ठीक है, बस इतना पढ़ना है। उसके बाद में थर्ड पेपर में पहुंच जाना बेटा। थर्ड पेपर में तुम्हें क्या क्या पढ़ना है, थर्ड पेपर में इकोसिस्टम के बारे में पढ़ना है, इकोसिस्टम क्या होता है, ठीक है। और उसके बाद में जैविक समुदाय के बारे में पढ़ लेना है, जीवों में पाए जाने जो समूह होता है उसे जैविक समुदाय कहते हैं, उसके बारे में पढ़ लेना है। उत्पादक समुदाय के बारे में छोड़ देना, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अनुक्रमण क्या होता है, मोस्ट पे लगाना है इसको, मोस्ट पे। अनुक्रम, अनुक्रमण क्या होता है, और अनुक्रमण के दो टाइप होते हैं, एक मनुक्रमण, एक होता है जलक्रमण। ये इतना ज़्यादा पूछा जाता है, सबसे ज़्यादा मोस्ट इंपोर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट। उसके बाद में जनसंख्या वृद्धि के ऊपर एक क्वेश्चन आता है, इसके ऊपर अच्छी तरीके से याद कर लेना। जनसंख्या वृद्धि तो ये कक्षा नौ से करते चले आए हो, ठीक है, उसके ऊपर। और देखो एनिमल वायरस और प्लांट वायरस सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या है, टीएमबी वायरस आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, टीएमबी वायरस को याद कर लेना। और जीवाणु कोशिका की संरचना के बारे में याद कर लेना, जीवाणु कोशिका की संरचना थर्ड पेपर में पढ़ेंगे। व्यवहार के बारे में याद करेंगे, व्यवहार क्या होता है, मोस्ट इंपोर्टेंट है, बाकी इन सबको छोड़ देना। और बैक्टीरिया के गुण क्या होते हैं, बैक्टीरिया के गुण और उसकी रचना ये देखेंगे, और इसको छोड़ देंगे। और एक, एक प्रदूषण के ऊपर क्वेश्चन आता है, मोस्ट इंपोर्टेंट है, प्रदूषण, वायु प्रदूषण, जल प्रदूषण, इसमें से एक क्वेश्चन आएगा, इस क्वेश्चन को आप अच्छी तरीके से पढ़ लेंगे। और शरीर में इसको छोड़ देना है, ठीक है, विषैले पदार्थों का वितरण किस प्रकार से होता है, आप इसको पढ़ लेना। शरीर में जो विषैले पदार्थ होते हैं, ठीक है, तो उनके, उनका विसरण किस प्रकार से होता है वो आप देखेंगे, ठीक है। और उसमें इसका, इसको छोड़ देना। Green house effect is most important है। डीडीटी क्या होता है इसको देखना। ओजोन, ओजोन छिद्र क्या होता है इसको पढ़ेंगे, ओजोन छिद्र को, डीडीटी को, ग्रीन हाउस इफेक्ट को, ठीक है, इन सबको छोड़ देंगे। खाद्य श्रृंखला क्या होती है आप इसको पढ़ेंगे। जन्म दर और मृत्यु दर के बारे में पढ़ के जाएंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है। ऊर्जा पैरामीटर मोस्ट इंपोर्टेंट है, ऊर्जा का जो पैरामीटर होता है उसको खाद्य जाल को ग्राम अभिरंजक के शॉर्ट में देखता है। पीपीएल इज मोस्ट इंपोर्टेंट है, प्लाज्मा, ठीक है, माइकोप्लाज्मा से बोलते हैं। और जीवाणु भोजी को याद कर लेना, मोस्ट इंपोर्टेंट है जीवाणु भोजी। और ग्राम नेगेटिव ग्राम पॉजिटिव के बारे में पढ़ेंगे।
इनके बारे में सब छोड़ देंगे। मधुमक्खी का नृत्य या भाषा मोस्ट इंपोर्टेंट है, मधुमक्खी की भाषा। अम्ल वर्षा को पढ़ेंगे, सुपोषण को छोड़ दो, भूमध्य ताप को छोड़ दो, फूड एडिक्शन को पढ़ लेना। उसके बाद में समुदाय किसे कहते हैं, समुदाय की परिभाषा पढ़ लेना। मैंने अभी ऊपर बताया था आपको समुदाय, परजीविता को सब बता चुका हूँ, इसको बता चुका हूँ, इसको बता चुका हूँ, ठीक है। हाँ, पीड़कनाशक को भी बता चुका हूँ, इसको अनुकूलन को बता चुका हूँ, बात खत्म करो। इतना ही पढ़ना है आपको, कुछ नहीं करना है, ठीक है। हो सके तो पोलिया के बारे में पढ़ लेना और कुष्ठ रोग पढ़ लेना, हो तो आपके बुक में, वरना ना हो तो मत पढ़ना, ठीक है। ये थे 2022 में जो 2021 का इम्प्रूवमेंट है, back paper हो रहा है 2022 में जनवरी में, 24 जनवरी को जो पेपर है उसमें आने वाले क्वेश्चन है। तो इसके अलावा आपको कुछ नहीं करना, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर देना, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर कर देना। Thank you for watching this video, bye bye.